Hello student, this is Abhishek here और स्वागत है आपका हमारे चैनल Study class पे। तो जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं कि हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं द्वितीय वर्ष का विषय योग शिक्षा के सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तरों की। जी हाँ, यहाँ से पांच जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न आते हैं उन्हीं की बात करने वाले हैं। चलिए डिटेल में शुरू कर देते हैं बिना किसी देरी के। तो पहला सवाल, योगाचार्यों ने योगासनों की संख्या कितनी बतलाई है? तो कितने योगासन होते हैं टोटल? तो वो होते हैं चौरासी, एट्टी फोर। जी हाँ, तो एट्टी फोर टाइप्स के योगासन होते हैं, ये योगाचार्यों ने बतलाया है। दूसरा, योगासन करते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना होता है? तो योगासन करते समय सबसे मेन बात जो रहती है उसमें श्वास की गति तथा हृदय गति सामान्य रहती है, क्योंकि जब एक्सरसाइज करते हैं, व्यायाम करते हैं तो बहुत ज़्यादा फिजिकल वर्क होता है, यानी शरीर में धड़कन बढ़ जाती है, शरीर एकदम थक जाता है, सांस तेजी से ऊपर नीचे होता है। लेकिन योगासन में ऐसा नहीं, योग में एकदम शांत रहते हैं, इसमें हृदय की गति सामान्य नॉर्मल हो जाती है, हार्ट बीट, इसमें कोई बहुत फिजिकल वर्क नहीं होता है ना, इसलिए शारीरिक मेहनत नहीं होती। योग के अंगों की कितनी संख्या? योग के अंगों की संख्या कुल आठ है। कितनी संख्या है योग के अंगों की? कुल आठ। उसके बाद देखेंगे योगाभ्यास से क्या लाभ है? तो योगा लाभ से आपका भाई शरीर चुस्त होता है, शक्तिशाली, निरोगी एवं स्वस्थ रहता है, सही बात है। मांसपेशियां मजबूत करने एवं मन की एकाग्रता में भी सहायक है, ये भी सही बात है। रक्त संचार में भी सुधार होता है, ये भी सही बात है। यानी कि उसका आंसर होगा उपयुक्त सभी, इसका सभी उपयुक्त आंसर होगा। ठीक, तो बात करें और भाई अगला, योग का संबंध किस चीज से? योग का संबंध शरीर और मस्तिष्क, मन का और दिमाग का, शरीर का संतुलन से, शरीर और मस्तिष्क के संतुलन से। फिर योगासन का अर्थ क्या होता है? योग का अर्थ होता है साधना, योग का अर्थ साधना होता है, इसको ध्यान में रखिएगा। योग का अर्थ होता है साधना, आप पर्यायवाची समझ के रखिएगा। योग शुद्धि, यौगिक शुद्धि में कितनी क्रियाएं हैं? तो यौगिक शुद्धि में कुल छह क्रियाएं हैं, टोटल कितनी? सिक्स। जी हाँ, तो योग में, यौगिक शुद्धि में कुल छह क्रियाएं हैं। योग के कितने प्रकार हैं? तो योग के चार प्रकार हैं। योग के कितने प्रकार हैं? चार। बढ़ते हैं अगली इकाई की तरफ। तो अगली इकाई से सवाल, प्राणायाम का अर्थ क्या होता है? प्राणायाम का अर्थ भाई प्राण शक्ति का नियंत्रण, सही है। प्रलंबन, ये भी उसको ही कहते हैं, प्राणायाम को ही। दीर्घता, ये सब तीनों नाम जो है प्राणायाम के ही हैं, दीर्घता, प्रलंबन, प्राण शक्ति का नियंत्रण। तो इन तीनों में से किसी भी नाम पर आपको पूछे, अगर मान लीजिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, तो आपको यही उत्तर देना होगा। ठीक, उसके बाद नाड़ी शोधन प्राणायाम के चिकित्सीय परिणाम किन रोगों में लाभकारी पाए जाते हैं? तो ये किस रोगों में ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फायदेमंद करता है? तो अस्थमा में फायदा करता है। नाड़ी शोधन प्राणायाम अगर आप करते हैं तो किसी को अस्थमा की बीमारी है तो उसमें फायदा करेगा। किसी को भाई मान लीजिए अगर चिंता तनाव इन सब चीज में बीमारी है तो भी फायदा करेगा। किसी को ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारी है तो भी फायदा करेगा। यानी इसका सही उत्तर होगा उपयुक्त सभी। इन सब बीमारियों में काम आएगा नाड़ी शोधन प्राणायाम। आगे बढ़ते हैं, चलिए पद्म का अर्थ क्या है? अगला है पद्म का अर्थ क्या है? तो पद्म का अर्थ होता है कमल का फूल। पद्म का अर्थ क्या होता है भाई? कमल का फूल, ध्यान रखेंगे, ठीक है। पद्म का अर्थ क्या होता है? कमल का फूल, ये इसका सही उत्तर होगा। पद्म का उत्तर, इसलिए पद्मासन कमल के फूल की तरह किया जाता है, इसलिए उसका नाम ही पड़ा है पद्म, ठीक है। आगे देखेंगे प्राणायाम के भेद कितने हैं? प्राणायाम के भाई टोटल दस भेद है। कितने भेद हैं? कुल दस। प्राणायाम के कुल दस भेद होते हैं।
कुंभक का अर्थ क्या है? कुंभक का अर्थ क्या है भाई? कुंभक का अर्थ है गहरी सांस लेना, श्वास भीतर रोकना, श्वास नियंत्रण करना, नहीं, ये तीनों नहीं है। कुंभक का अर्थ क्या है? श्वास बाहर निकालना। कुंभक में श्वास को जोर से बाहर निकाला जाता है, फेंका जाता है, ठीक है, जिसे कुंभक कहते हैं। मानव शरीर में कितनी कोशिकाएं, कितने कोश पाए जाते हैं? कोशिकाएं नहीं, कोश, कोशिका तो सेल हो जाएगा, वो नहीं। तो मानव शरीर में कितने कोश पाए जाते हैं? तो कुल पांच कोश पाए जाते हैं। मानव शरीर में कितने कोश होते हैं? कुल पांच कोश होते हैं। बात करें उपप्राण क्या है, तो उपप्राण किसे कहते हैं? उपप्राण नाक को कहते हैं। किसे? नाक को। यह उपप्राण उपप्राण कहलाता है। फिर नेत्रों को खोलने व पलकें झपकाने का कार्य किसमें किया जाता है? कूर्म में। कूर्म आसन में नेत्रों को खोलने और पलकों को झपकाते हैं, तो ऐसे आसन को हम कूर्म कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली इकाई का देखते हैं। तो अगली इकाई, नलों को चलाने की क्रिया को योग की भाषा में क्या कहा जाता है? नौली चालन। क्या कहते हैं इसे? नौली चालन। जी हाँ, नलों को चलाने की क्रिया जो होती है योग भाषा में, उसे हम क्या कहते हैं? नौली चालन कहते हैं। अगला, किस क्रिया द्वारा पाचन संस्था की सफाई की जाती है? तो धौती। धौती क्रिया द्वारा पाचन क्रिया की सफाई की जाती है। जो पाचन क्रिया होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम, उसको कैसे ठीक करते हैं, साफ करते हैं, तो धौती क्रिया द्वारा। किस क्रिया द्वारा? धौती क्रिया द्वारा। अगला देखिए, जल नेति की क्रिया की जाती है। जल नेति की क्रिया की जाती है कैसे? नमक मिले गुलगुले पानी से, सही बात। घी से, ये भी सही बात। दूध से, ये भी सही, यानी उपयुक्त सभी से। नेति, नेति का मतलब होता है जो हमारे श्वास लेने का बंद जो होता है उसे हम खोलने के लिए क्या करते हैं, नाक से पानी डालते हैं, घी डालते हैं, इसका इस्तेमाल किया जाता है, दूध का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे हम क्या करते हैं, हमारा जो जल नेति की क्रिया की जाती है। फिर मुद्राओं को कौन सा अंग माना गया है? मुद्राओं को कौन सा अंग माना गया है भाई? तीसरा। मुद्राओं को जो है तीसरा अंग माना गया है। मुद्रा जो है वो तीसरा अंग मानी जाती है, ये भी ध्यान रखिएगा। आगे देखिए, जलंधर बंध की स्थिति शरीर में कहां पर है? जलंधर बंध की स्थिति शरीर में कंठ पर है। कहां पर? जन, कंठ पर, याद रखिएगा, ठीक। जलंधर बंध जो होता है उसकी स्थिति हमारे कंठ पर है शरीर में। उड्डीयान बंध का संबंध किस ग्रंथि से है? उड्डीयान बंध का संबंध विष्णु ग्रंथि से है। किससे? विष्णु ग्रंथि। तो उड्डीयान बंध, बंध की जो प्रक्रिया हम करते हैं योग में, उसमें जो उड्डीयान बंध है उसका जो भाई संबंध है वो हमारे शरीर की विष्णु ग्रंथि से। हमारे शरीर की विष्णु ग्रंथि अच्छे से कार्य करने लगती है यदि हम उड्डीयान बंध का अभ्यास करते हैं योग में। तो आगे देखिए, त्राटक से किस प्रकार की शक्ति विकसित होती है? त्राटक से भाई एकाग्रता यानी कंसंट्रेशन, ध्यान लगाने का। त्राटक से किस प्रकार की शक्ति विकसित होती है? तो एकाग्रता वाली शक्ति विकसित होती है। वही बात करें हस्त मुद्रा क्या है? हस्त मुद्रा क्या है? तो हस्त मुद्रा ही ज्ञान मुद्रा है, जिसमें हाथों को ज्ञान की तरह रखा जाता है, ज्ञान वाली मुद्रा में आपने देखा होगा। तो हस्त मुद्रा क्या है भाई? ज्ञान मुद्रा। हस्त मुद्रा को ही ज्ञान मुद्रा कहते हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा। फिर अपान मुद्रा का संबंध किस चक्र से? अपान मुद्रा का जो संबंध है वो मूलाधार चक्र से है। किससे है? मूलाधार चक्र का। जी हाँ, अपान मुद्रा का संबंध मूलाधार चक्र से संबंधित है।
आगे देखेंगे अगली यूनिट, तो राजा दशरथ के कुलगुरु कौन थे? राजा दशरथ के कुलगुरु गुरु वशिष्ठ थे। अब इनका जिक्र इसलिए है क्योंकि इनका भी योग में योगदान है। फिर योग सूत्र के रचनाकार कौन थे? योग सूत्र के रचनाकार पतंजलि थे। योग का पिता किसे कहा जाता है? तो भगवान शिव को भी कहा जाता है, ये भी ध्यान में रखना, एक, एक ऑब्जेक्टिव अलग से भी। तो योग सूत्र के रचनाकार पतंजलि थे। उपदेश, उपदेश शास्त्री, उपदेश शास्त्री किसकी रचना है? यह रचना है आदि गुरु शंकराचार्य, जिन्होंने मठों की स्थापना की थी। तो उपदेश शास्त्री किसकी रचना है? आदि गुरु शंकराचार्य की। संस्कृत भाषा के कवि कौन है? योग भर्तृहरि। योग भर्तृहरि ये जो है संस्कृत भाषा के बड़े कवि रहे, महाकवि कालिदास की तरह ये भी संस्कृत भाषा के बहुत महान कवि रहे, योगी भर्तृहरि रहेंगे, ध्यान रखिएगा इनको भी। ठीक, अब बढ़ते हैं अगला। तो यहां पर ये देखिए, दीवन जीवन, दिव्य जीवन संघ की स्थापना किसने की? सवाल है दिव्य जीवन संघ की स्थापना किसने की? स्वामी शिवानंद सरस्वती। दिव्य जीवन संघ एक संस्था है, इसकी स्थापना किसकी थी इस, इस समाज की? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने। आगे बढ़े, रामकृष्ण परमहंस कौन थे? विवेकानंद जी के गुरु थे। विवेकानंद जी के गुरु है ना, किसके गुरु थे? तो रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद के गुरु थे। फिर चरक संहिता के प्रणेता कौन है? महर्षि पतंजलि, है ना, इन्होंने ही चरक संहिता लिखवाई है, लिखी है, मतलब चरक संहिता के प्रेरणा, उसको प्रेरणा कैसा मिले चरक संहिता को, तो महर्षि पतंजलि से ही मिली है चरक संहिता, जो हमारे योग में मेडिकल साइंस में बहुत काम आता है। फिर रामकृष्ण मिशन संस्था की स्थापना की है किन्होंने? स्वामी विवेकानंद ने, अपने गुरु के नाम पर, ठीक है। तो रामकृष्ण मिशन संस्था की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की है। राष्ट्रीय युवा दिवस किसके जन्मदिन के दिन मनाया जाता है? तो भाई स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद के नेशनल यूथ डे मनाते हैं, नेशनल यूथ डे जिसे राष्ट्रीय युवा दिवस भी कहते हैं, ये स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर मनाया जाता है, ये ध्यान रखेंगे। फिर पतंजलि योग सूत्र में सूत्रों की जो संख्या बतलाई है, कितनी बतलाई है? पतंजलि योग सूत्र में सूत्रों की संख्या कुल एक सौ छियानवे है, 196। जी हाँ, पतंजलि योग सूत्र में सूत्रों की संख्या कुल एक सौ छियानवे बतलाई गई है। क्लियर? यहां पर भाई आपके जो एमसीक्यूज है, ऑब्जेक्टिव्स होते हैं पूरे कंप्लीट होते हैं। तो इन पूरे चार इकाइयों से आपको मात्र पांच ही ऑब्जेक्टिव आते हैं। तो जो मैंने इसमें से बताए, इनमें से पांच एमसीक्यू वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर आने की पूरी पूरी संभावना है, बहुत महत्वपूर्ण है। और भी वीडियोस के लिए, जैसे ब्लूप्रिंट के लिए, वीडियो लेक्चर के लिए, गेस पेपर के लिए, मॉडल प्रश्न पत्र के लिए आप जो है प्लेलिस्ट जरूर चेक करें योग शिक्षा की द्वितीय वर्ष की, वहां आपको पूरा मिल जाएगा। चैनल पे वीडियो देखेंगे तो मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के देखते हैं हमारा चैनल Study class. और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। MP-TET और वर्ग तीन की तैयारी करना चाहते हैं शिक्षक भर्ती की, तो वो भी आप जरूर करें। उसके लिए हमने एक अलग से चैनल बनाया है जिसका नाम Study class MP-TET CTET है। उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर जाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि जितने भी टीचिंग वाले वीडियोस होंगे वो सब वहीं पर आएंगे। जी हाँ, शिक्षक भर्ती की तैयारी के जितने भी वीडियोस होंगे उसी पर लाइव क्लास वगैरह होगी, ताकि यहाँ डीएलएड पढ़ने वाले को दिक्कत ना हो और वहां पर जो भी टीचिंग की पढ़ाई करे वहां डीएलएड के वीडियो से उनको दिक्कत ना हो। तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें।